ज्यादातर चीजें उस आध्यात्मिक साधना को छोड़कर जो मैंने की, मैंने कभी कोई ट्रेनिंग नहीं ली। मैंने बस उसे इस तरह किया जैसे मैं जानता हूं और हमेशा कामयाब रहा। देखिए, जिन चीजों को लोग मानते हैं कि आप नहीं कर सकते, एक समय था जब मैं हमेशा दो पहियों पर रहता था। चार पहियों को मैं बहुत तिरस्कार से देखता था। मैं कभी कार में नहीं बैठता था। अगर कोई मुझे अपनी गाड़ी में आने के लिए कहता था तो मैं बोलता, नहीं, बताओ किधर आना है, मैं अपनी मोटरसाइकिल पर आऊंगा। क्योंकि चार पहिया के बारे में मेरा मानना था कि जब मैं पिचासी साल का हो जाऊंगा तब मैं कार में बैठूंगा। तो ये मेरे लिए असंभव था, मैं कार में नहीं बैठ सकता था। मैंने कहा मैं कार में नहीं बैठूंगा। तो एक बार ऐसा हुआ कि हम लोग एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की तरफ जा रहे थे और मैं अपनी मोटरसाइकिल पर था और एक लड़की कार चला रही थी जिसमें चार और लोग बैठे हुए थे। उनमें से किसी को भी गाड़ी चलाना नहीं आता था। लड़की की तबीयत बिगड़ गई और जंगल में कार चलाते हुए वो बहुत डर गई क्योंकि जंगल का इलाका था। फिर वो समझ नहीं पाए कि क्या करें। लड़की बोली, मैं गाड़ी नहीं चला सकती, मैं बहुत थकी हुई हूँ, मुझे इस जंगल में ठीक नहीं लग रहा, मैं गाड़ी नहीं चला सकती। अब और कोई रास्ता नहीं था, वरना हमें इंतजार करके लौटना पड़ता। तो मैंने कहा ठीक है, और मैंने अपनी मोटरसाइकिल खड़ी कर दी। मैंने कहा ठीक है, मैं गाड़ी चलाऊंगा। उससे पहले मैंने कभी कार नहीं चलाई थी। पर बचपन से ही चाहे बस हो या कार या जो भी गाड़ी कोई चलाता था तो मैं बड़े ध्यान से देखता था कि वो कैसे चलती है। मैं बस बैठा और नब्बे किलोमीटर गाड़ी चला ली, एक पतली सी सड़क पर, संकरी सी सड़क जो वहां से नागरहोले तक, जो कि बहुत, उस समय वो रास्ता बहुत संकरा हुआ करता था। मैंने पूरे रास्ते गाड़ी चलाई और पहुंचकर मैंने गाड़ी लगा दी। फिर मैंने कहा, मैंने आज पहली बार कार चलाई है और ये इतना बुरा भी नहीं है जितना मैं सोचता था। मुझे लगता था कार अपाहिज चलाते हैं। मैं सोचता था कि मोटरसाइकिल ही असली सवारी है, कार तो अपंगों के लिए है, ऐसे विकलांगों के लिए जो दो पहियों पर संतुलन नहीं बना सकते। मैंने कहा ये इतना बुरा भी नहीं है।
तब उन्होंने कहा, तुमने कभी कार नहीं चलाई? मैंने कहा, नहीं, मैंने पहली बार चलाई है। तुम्हें कार चलाना कैसे आता है? इसमें क्या है, मैंने लोगों को कार चलाते देखा है।
Almost everything I've done is like this. I've
मैंने लगभग सब कुछ ऐसे ही किया है। मैंने कभी किसी तरह की कोई ट्रेनिंग नहीं ली। बस थोड़ा ध्यान देने की जरूरत होती है। हर इंसान ये कर सकता है, मगर उनके दिमाग में बैकलॉग होता है। वो अपने साथ ये कैसे नहीं हो सकता कि बहुत सारी चीजें ढोते रहते हैं।